आज के मदस दे पर सभी को बहुत बहुत शुपकामना बढ़ाई हैं और जो कुछ कारिकरम आज आपने देखें बहुत बैतरीन कारिकरम इस स्टेज पर दिये हैं और उद्यापूर की जाग रूपता ये इस स्टेज द्वारा दी जा रही है निश्चित रूप से हम सभी को अभारी होना चाहिए शक्ति संग्ठन कमेटी और सारे सारा जिला कलेक्टर उद्यापूर एनल सीपी एस वलेज यूइटी का मैं जो आज बात करना चाहरा हूं मदस दे के उपर भी के मदस की जो मदर है उसके उपर चंद बातें गई है वो बात मैं आपके सामने रख रहा के इस माता की माता है और हम सबके माता और भाउन संग्ठन कर रखती हमको सब में बहुत संजोकर रखती हमको सच में सब की दाता वो हमारी दाता है उसके लिए का है कि इस माता की माता है वो हम सब की भी माता बहुत संजोकर रखती हमको सच में सब की दाता चुप रहकर सब सहती जाती कभी कभी रो देती चुप रहकर सब सहती जाती, कभी कभी रो देती और उसके रोने से भी हमको अकल नहीं क्यों आती कभी सुनामी, कभी तुनामी कभी सुनामी, कभी तुनामी ये सब उसके खातिर और केदार नाथ जगजोड दिया क्या कारण था आखिर केदानाथ जब जोड दिया क्या कारण था आखिर तू छेदेगा निश्दिन उसको अंग अंग तोड़ेगा हम लोग क्या कर रहें प्रच्छी के साथ इस धर्ती माता के साथ वो इस बात इसमें कहा है कि तू छेदेगा निश्टिन उसको अंग अंग तोड़ेगा और उसके बच्चे पेड़ पहाडी सबको ही रोंदेगा उसके बच्चे पेड़ पहाडी सबको ही रोंदेगा सहती जायेगी कब तक वो इक दिन तो चीखेगी सहती जाएगी कब तक वो इक दिन तो चीखेगी ज्वाला मुखी बुकम बनी वो करवर तो बदलेगी बहुत बचा बाकी है अब भी समझ जराची लेलो और अहिंकार की रहा चोड़कर धर्ती मात को जीलो मत कर इतना खोड़ा खा दी ना अनू हतियार बना और परमानों के धेर बेट कर मत खूनी आग लगा प्यार से रहले हिल मिलकर मानव तायू बहती खुश हाली से जीवन जीले धर्ती माता कहती जिसने दी है दिल की धर्कन वो माता भी कहती ये धर्ती माता कहती जय है झाल झाल